नमस्कार मैं खुशी और आप देख रहे हैं आप पियस समाचार आईए रुख करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर बासक महीने इस फल की खेती कर किस्तान हो जाती है माला माल शुगर मरीजों के लिए बेहत फायदिमन किस्तान अब परंपरगत खेती को छोड़कर बागवानी की तरफ तीजिस से रुख कर रहे हैं इससे किसानों को कम लागत में जादा मुनाफ़त तो होता ही है साथ ही किसा समय पानी फल सिंगाड़ की खेती करने में मश्कूल है सिगाड़ की खेती किसानों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है इससे मेहनट थोड़ा जादा है लेकिन मुनाफ़ा पारंपरिक फसलों की मुकाबली कही जादा है केम्बू जिला अंत्रगद भगवान पूर प्रक्रनिस्थिद रामगड के रहने वाले किसान बीरवल चौधी देतरी गाउं के पास भववान चैनपूर मुखे मार्ग की किनारे सिंगाडा की खेती किये हुए है किसान बीरवल की मुताबिक एक एकड में करीब एक लाग तक की बचत हो जाती है बड़ी बात यह है कि यह खेती में इस दो महिने की होती है 40 रुपे प्रती किलो बिक रहाए पानी का फल सिंगाडा बीरवल ने बताए कि जमीन ठेके पर लेकर पारम पर एक फसल की बज़ाए सिंगाडे की खेती में थोड़ी मेहनत करनी परती है लिकिन इससे आमदनी जाद होती है इलाके की किसान सिंगाडे की खेती से बेतर उत्पादन कर अच्छा मुनाफ़ा कमा रहे है किसान भीरवल ने बताए कि सरक किनारे खेती करने से दोड़ा फायदा मिल रहा है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही और तुनत नोटिफिकेशन पाने के लिए बल आइकन प्रेस करना ना भूले अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुँचाएं हमारी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जरूर बाएब